अभी हम मौजूद है शहीद स्मारक पर, जहां पर पिछले उनतीस दिनों से Rajiv Gandhi Yuva Mitro की बहाली की मांग को लेकर लगातार ये अभ्यर्थी अपने आप प्रदर्शन कर रहे हैं और लगातार सरकार तक अपनी मांग को पहुंचाते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें, ये Rajiv Gandhi Yuva Mitra लगातार अपनी मांग को सरकार तक पहुंचा रहे हैं और लगातार इनको कई विधायकों का भी समर्थन मिल चुका है। यहाँ पर सैकड़ों की संख्या में अभ्यर्थी हैं जो अपनी बहाली की मांग को लेकर लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। यहाँ पर कुछ महिलाएं भी हैं जो अपने बच्चों के साथ प्रदर्शन कर रही है। मैम, पिछले अट्ठाईस दिनों से आपका लगातार प्रदर्शन जारी है, सरकार को लेकर, इसको लेकर क्या कहना है?
सरकार अभी तक कोई सुनवाई नहीं हो रही है हमारी। हम यहाँ पर बच्चों को लेके भी बैठे हुए हैं। कभी कभार हमारे बच्चों की भी आज भी तबीयत ख़राब हो गई थी, अभी हॉस्पिटल से आए हैं इसको लेकर के, बच्ची को लेकर के। तो मैं सरकार से ये कहना चाहती हूँ, कहाँ तक हमारी परीक्षा लेंगे। हमारा कल एक साथी, युवा साथी था जो मतलब हमारे बीच में नहीं है, तो हमारे क्या मतलब खून से ही खेलने की आदत हो गई है क्या, क्या सरकार को? मैं ये कहना चाहती हूँ कि अगर खून से खेलेंगे तो हम पीछे नहीं हटेंगे, हम बैठ बैठे बैठे ही जान दे देंगे, चाहे तो हमारे बच्चों की भी दे देंगे और हमारी भी दे देंगे, लेकिन हम रहेंगे यही, नौकरी लेके ही जाएंगे, क्योंकि हम खाएंगे क्या घर जाके, हमारे बच्चों का कैसे पालन पोषण करेंगे।
मैम, अट्ठाईस दिनों से आपका प्रदर्शन जारी है, किन किन समस्याओं से आपको प्रदर्शन के दौरान गुजरना पड़ा?
शुरू फर्स्ट में तो हमें मतलब जैसे मान लो अभी भी बहुत सारी समस्याएं हो रही है। पहले तो हमें टॉयलेट पे मतलब ताला लगा दिया जाता है, यहाँ बैठने की परमिशन नहीं दी जाती है, पानी के टैंकर को ले मतलब यहाँ पे रखने नहीं देते हैं, तो मतलब हम हमारे पैसों से लेके आ रहे हैं पानी का टैंकर, उसको भी लेके चले जाते हैं। तो और जैसे मान लो अभी बारिश का मौसम था, सर्दी का मौसम था, तो हमने बारिश सर्दी सब यहीं निकाली है। अभी आज धूप है, टेंट नहीं लगाने देते, कहाँ बैठे हम बच्चों को लेके, बच्चों को लेके कहाँ बैठे। सबसे ज़्यादा समस्या तो बच्चों की है। कल आज ही तबीयत ख़राब हो गई, इसको लेके हॉस्पिटल से अभी भी आए हैं।
कहाँ से आए हैं?
मैं टोंक ज़िले से हूँ।
देखिए, यहाँ प्रदेश भर के अभ्यर्थी अपनी Rajiv Gandhi Yuva Mitra की बहाली की मांग को लेकर लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। लगातार इनकी सरकार से यही मांग है कि सरकार इनको बहाल करे। सर, पिछले अट्ठाईस दिनों से लगातार आपका प्रदर्शन जारी है, कई विधायकों के द्वारा आपको समर्थन मिला है, फिर भी सरकार आपकी क्यों नहीं सुनती?
देखिए, आज लगभग एक महीना मान लो आप, महीने से हम लोग यहाँ बैठे हैं। इतनी बारिश में भी हम लोग यहाँ भीगे थे। हमारे वो बारिश में भीगने की वजह से हमारा एक साथी था, उनका निधन हो गया था। लगभग सरकार को सोचना तो चाहिए एक बार कि आपकी मांगे क्या है, हमारे को यहाँ मिलने आए या उनके कोई नुमाइंदे उनको भेजे। अभी तक एक महीने में हमारी तरफ उन्होंने ध्यान भी नहीं दिया। क्या हम कोई, हमने कोई गुनाह थोड़ी नहीं किया, हमने काम किया सर, कांग्रेस ने लगाया, bjp के साथ काम करने के लिए तैयार है, हम तो युवा बेरोजगार हैं।
सर कब तक प्रदर्शन जारी?
जब तक हमें न्याय नहीं मिलेगा हम लोग यहीं प्रदर्शन करते रहेंगे और यहाँ से बहाल होकर ही जाएंगे। हमारा धरना निरंतर जारी रहेगा।
सर लगातार 28 दिनों से आपका शांतिपूर्वक प्रदर्शन जारी है, क्या आने वाले समय में उग्र आंदोलन हो सकता है?
अगर सरकार की मंशा यही है कि इनकी मांगों को लेकर हम कोई भी निर्णय ठोस कदम नहीं उठाते हैं, इनको कोई अच्छा निर्णय डिलीवर नहीं करती है सरकार, तो हम बेशक ऐसा कदम उठाने की कोशिश करेंगे और भरकस कोशिश करेंगे। और मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि एक महीना हो गया है, हमारे बीच इतने दुख आ पड़े हैं कि घर बार छोड़कर हम मतलब कि यहाँ पड़े हुए हैं, परिवार के लोग हमें समर्थन दे रहे हैं, जनमानस समर्थन दे रहा है, लोग हमसे संपर्क करने की कोशिश कर रहे हैं कि साहब आप चले गए, अब हमें योजनाओं का फ़ायदा कौन दिलवाएगा, कौन-कौन सी योजनाएं आ रही हैं सरकार की, किसी को कोई पता नहीं है। बिल्कुल एकदम मामला चौपट हो रखा है, जनता को सरकार की योजनाओं की जानकारी संबंधित और लाभ लेने संबंधित जो मामले हैं, बिल्कुल मायूसी छा गई है जनता के अंतर्गत। मैं आपके चैनल के माध्यम से ये कहना चाहूँगा कि भजन लाल सरकार हमें पुनः बहाल करके एक अच्छा संदेश दीजिए, क्योंकि जिससे आठ करोड़ जनता ने, जिस प्रदेश की आठ करोड़ जनता ने आपको द, मतलब दरिया दिली दिखाकर आपको शासन चलाने का मौका दिया है, सत्तारूढ़ कराने का मौका दिया है, उस पर आप कायम रहिए। और जो आपने वादा किया था रोजगार देने का, रोजगार देंगे, मुझे पता है कल आपने सत्रह हज़ार मतलब नौकरी देने का वादा किया है, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो हमें रोजगार मिला हुआ था, एक छोटे से मानदेय पर हम दिन रात काम कर रहे थे, उस जनता के पास पहुंच रहे थे, जिस जनता को सख्त के अंतर्गत जो योजनाओं की जानकारी चाहिए थी, लाभ लेने वाले लोग थे, उन तक हम पहुंच रहे थे दिन रात। उस काम को आपने हमसे छीन लिया, इससे बड़ी दुविधा हमारे को आन पड़ी है। हमारे बीच जो हमारे जो साथी हैं सक्रिय अनवरत रूप से हमारे साथ बने हुए थे, उनका भी मीडिया के माध्यम से पता है सबको कि वो उनका देहावसान हो गया, वो हमें छोड़कर चले गए, काल कल कलवित हो गए, उन्होंने अपनी यह लीला को समाप्त कर दिया। उसका कारण सिर्फ और सिर्फ एकमात्र था कि वो रोजगार छिन जाने के बाद इतना चिंतित व्यतीत था कि उसने अपनी जान को गले लगाना बेहतर समझा। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि सरकार, आप क्या ये चाहते हैं कि जो अन्य परिवार हैं वो भी इस तरीके का कदम उठाएं, क्या उनकी भी जान पर आफत आ बने? तो इससे पहले अगर ऐसी आफत आए तो उससे पहले आप एक अच्छा निर्णय लीजिए, हमें बहाल कीजिए। मोदी जी की जो गारंटियां है उनका फटे हाल हो रखी है, जनता के पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, ना कोई केवाईसी हो रही है, ना कोई ई केवाईसी हो रही है। आयुष्मान कार्ड आप देख लीजिए, डाटा मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, मीडिया के अंतर्गत आ रहा है, जनता भी पता है, जनता को किसी के कोई योजना का लाभ नहीं मिल रहा है। अब कल बजट आया था, जनता को पता ही नहीं है सरकार ने कौन कौन से, अब पता चलेगा भी कैसे, पता लगवाने लोगों को तो आपने धरना स्थल पर बैठा रखा है। तो यही है कि सरकार की जो निर्णय है, सरकार की योजनाएं हैं, वो सही तरीके से ग्राउंड लेवल पर क्रियान्वित हो, इसके लिए हमें पुनः बहाल कीजिए और कम से कम हमें पंचायत स्तर पर एक ऐसा पद दीजिए जिससे हम डोर टू डोर जाकर लोगों को उनके आपके निर्णयों के बारे में, आपकी योजनाओं के बारे में बता सके। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का भी यही विजन है कि कोई भी शिक्षित बेरोजगार ना हो और ज़्यादा से ज़्यादा उसको स्किल डेवलपमेंट मिले, कौशल में वृद्धि हो और वो काम करे। हम सब जानते हैं, पूरे लोग जानते हैं कि जो हम पाँच हज़ार लोग हैं वो लिटरेट हैं, एजुकेटेड हैं, पढ़े लिखे लोग हैं। एक प्रॉपर विभाग के अंतर्गत हमारी नियुक्ति हुई थी, हमें बहाली की गई थी और एक लाख लोगों ने आवेदन किया था, दस हज़ार की स्क्रूटनी हुई थी, उनका इंटरव्यू हुआ था, उसमें से पच्चीस सौ लोगों को लिया था, फिर अगले वाले सेशन के अंतर्गत पच्चीस सौ को और लिया था और एक प्रॉपर तरीके से हम काम कर रहे थे। और मैं तो यही कहना चाहूँगा कि अगर कोई गिला शिकवा है, मैं सब जानता, आप भी जानते हैं कि संसार में परफेक्शन कहीं भी नहीं होता है, पूर्णतः कहीं भी नहीं होता है, तो आ, कुछ ना कुछ कमोबेश कमियां रहती है, तो उनको मिल बैठ कर उन आपसी सामंजस्य बिठाकर उनको उनका समाधान किया जाता है, उनकी आलोचनात्मक समीक्षाएं होती हैं और उनमें संशोधन किया जा सकता है। अगर आपको नाम विशेष से ही कोई दिक्कत है तो उसको नाम परिवर्तन करके हमें हमारा रोजगार लौटा दीजिए। एक लेकिन एक नाम विशेष के आधार पर हम पाँच हज़ार युवाओं को आप बेरोजगार करके मानसिक और शारीरिक रूप से जो ये प्रताड़ना दे रहे हैं वो उचित नहीं है। जनता आपकी ओर लालायित है कि आप कब पाँच हज़ार युवा मित्रों को पुनः बहाल करोगे और एक अच्छा निर्णय देकर उन तक संपर्क कराने की कोशिश करोगे। सर।
देखिए, तमाम अभ्यर्थी Rajiv Gandhi Yuva Mitra से जुड़े हुए हैं। यहाँ पर सैकड़ों की संख्या में महिला अभ्यर्थी भी मौजूद हैं। इन महिलाओं से हम बात करने की कोशिश करेंगे। मैम, पिछले अट्ठाईस दिनों से लगातार आपका प्रदर्शन जारी है, किन किन समस्याओं से आपको प्रदर्शन के दौरान कुछ
हम यहाँ अट्ठाईस दिन से धरने पे बैठे हैं, अभी तक तो सरकार सुन भी नहीं रही है। सरकार तो क्या पता, हमें तो अब ऐसा लगने लगा कि सरकार अंधी बेरी गूंगी, सारा ही रिजल्ट उन्हीं के पास हो गया मतलब क्योंकि भगवान ने सरकार के अंदर मतलब वो नियम भी नहीं दिया है कि इंसान का दर्द समझ सके। तो कभी तो ऐसा हमें महसूस होता है क्योंकि हमारी फैमिली हम छोड़ के आए हैं, तो तब ऐसा लगता है कि शायद सरकार की कोई फैमिली है या नहीं, क्योंकि उनको दर्द नहीं होता है। जिसकी फैमिली होती ना उसको दर्द होता है कि शायद एक दिन घर छोड़ के बैठने में क्या होता है। और हमारी मजबूरी है कि हमें रोज़गार की ज़रूरत है इसलिए यहाँ बैठे, बाकी किसी को शौक नहीं है यहाँ बैठने का। कि हम ऐसा तो नहीं है कि हमारी मजबूरी में बैठे, अगर उनको भी बोलते कि यहाँ के बैठो तो वो थोड़ी बैठेंगे।
तक प्रदर्शन जारी?
जब तक न्याय नहीं मिलेगा तब तक, जब तक बहाल नहीं होंगे तब तक यहीं रहेंगे। अगर प्रशासन वाले देंगे वार्निंग तो कोई बात नहीं, देने दो, उनके पास रोजगार है, वो लाठियाँ चला सकते, हम बेरोजगार है इसलिए लाठियाँ खा लेंगे। वो भी तो उनके परिवार के खातिर ही लाठियाँ दे रहे ना, तो हम हमारे परिवार के खातिर खा लेंगे। अभी उनका पद ऊंचा है वो दे सकते हैं, हमारा पद नीचा है हम खा लेंगे, क्योंकि वो रोजगार वाले हम बेरोजगार वाले।
देखिए, इन अभ्यर्थियों की बहाली की मांग लगातार जारी है और लगातार ये अपनी मांग को लेकर प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर लगातार ऐसे भी अभ्यर्थी हैं जो अपने बच्चों के साथ यहाँ पर प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। मैम, बच्चे को लेकर आप बैठे हैं, कहाँ से आए हैं, लगा सरकार से क्या मांग?
अजमेर से। सरकार से मांग है कि हमारी सुने, हमें हमारी बहाली करे और वही हमको इतने।
सारी परेशानियाँ होती है बच्चे को लेकर यहाँ पे ठंड में बैठना। बच्चा बीमार हो जाता है, हम बीमार हो जाते हैं। अभी बारिश भी आई थी, बारिश में भी कितने परेशान हुए थे यहाँ पे। फिर भी सरकार हमारी तरफ देख नहीं रही है, सुन नहीं रही है, हमें कुछ भी समझ नहीं रही है। कब तक हमारी परीक्षा लेगी सरकार? जब तक हम तो हमें बहाली नहीं मिलेगी तब तक।
देखिए, महिला अभ्यर्थी अपने बच्चे के साथ यहाँ पर प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। लगातार इनकी सरकार से यही मांग है कि जब तक इनकी बहाली प्रक्रिया शुरू नहीं हो जाती तब तक इनका प्रदर्शन जारी रहेगा। लगातार आप 28 दिनों से प्रदर्शन पर डटे हुए हो, कई विधायकों को आपको समर्थन मिल मिला है, फिर भी आपकी सरकार क्यों नहीं सुन रही?
देखिए, पिछले 28 दिनों से लगातार हम धरने स्थल पर बैठे हुए हैं। सरकार का कोई नुमाइंदा हमारे पास आया नहीं। विपक्ष के लोग, हमारे प्रतिपक्ष नेता टीकाराम जूली जी, सचिन पायलट, कांग्रेस के तमाम विधायक हमारे पास आ चुके हैं। आज बसपा के विधायक मनोज नांगले जी भी हमें समर्थन देने के लिए आए। सभी आर वाई एम पाँच हज़ार की तरफ से हम तो एक ही मांग करते हैं सरकार से कि हमारा जल्द से जल्द आप रोज़गार लौटा दें, हमारे साथ ये कठोर गति ना करे, हमें कांग्रेस का टेक लगा कर ना हटाएं, क्योंकि मैं खुद बीजेपी का आदमी हूँ। मेरे मेरी विधानसभा में मैंने हमारे प्रत्याशी अभिषेक जी थे, उनकी सपोर्ट की है। हम कोई कांग्रेस के आदमी नहीं हैं। हम तो कांग्रेस राजस्थान सरकार से मांग
सर, कल भी एक आपके साथी की दो तीन दिन पहले टेंशन से मौत हो गई, उसको लेकर।
हमें बहुत दुख है सर। वो ही हमारे साथ संघर्ष में यहीं बैठे थे, लगभग सात आठ दिन यहीं रहे थे। वो परसों ही घर, जैसे ही घर गए उसी दिन उसको मानसिक रूप से परेशानी, क्यों रोज़गार जाने के बाद आदमी हाथ तो हो ही जाता है कि वो शादीशुदा था, घर में कमाने वाला वो एक खुद था, उसका रोज़गार छीन लिया, उसके कारण उसको सदमा लगा। सदमा लगने के बाद उसकी मौत हो गई। हम तो मांग करते हैं कि उस उसके परिवार को भी सरकार कुछ ना कुछ आर्थिक सहयोग करे या उसकी वो शादीशुदा उसकी मैडम को गवर्नमेंट कुछ रोज़गार दे।
सर, अट्ठाईस दिनों से आप शांतिपूर्वक प्रदर्शन कर रहे हैं, क्या आने वाले समय में उग्र आंदोलन होने की संभावना है?
सर, हम लगातार 28 दिनों से गांधीवादी तरीके से बैठे हुए हैं। सरकार का कोई अनु आश्वासन हमें मिला नहीं है। सर, सरकार से हम मांग करते हैं कि जल्द रोज़गार उठा हमें वापस लौटा दे, नहीं तो हम उग्र आंदोलन करेंगे। हमें भगत सिंह बनने के लिए मजबूर ना करें सरकार, क्योंकि हम युवा हैं। जिस तरफ युवा चलता है उस तरफ क्रांति होती है। तो सरकार से मांग है कि हमारा रोज़गार लौटा।
क्या भाजपा सरकार आपके कांग्रेस का टैग लगाकर भेदभाव कर रही है आपके साथ?
भेदभाव कर रही है सर। क्या पिछले पाँच सालों के अंदर जो भी युवा रोज़गार लगे, अभी हमारे साथ देखो सामने साथी टीचर के भी बैठे, टीचर लाइन के बैठे हैं, कोविड वाले भी बैठे हैं, या क्या सभी ये कांग्रेस कांग्रेस ही थोड़ी है। राजस्थान में जो पिछली सरकार ने जो हमें काम दिया वो हम हमने पूरे दिल से किया है। अगर ये bjp सरकार है, वैसे तो राजस्थान सरकार ही मानते हैं, हम congress bjp नहीं मानते। युवा हैं राजस्थान के रहने, चाहे कोई पार्टी जीत के आ जाए, जिसकी बहुमत ज़्यादा होती है वो सरकार बना देती है। हमें तो जो योजनाएं देगी, या तो हमें तो यूँ लगता है कि इस सरकार की कोई मंशा नहीं है कोई योजना चलाने की, क्योंकि अगर इनकी कोई मंशा होती भी हम अंतिम रूप जो लोग बैठे हैं उन तक रोज़गार या योजनाएं हैं उनका लाभ पहुंचाए, या तो ये सरकार चाहती है कि कोई अंतिम जो गरीब व्यक्ति है उनको कोई तरीके का लाभ ना मिले, या लाभ मिले तो उन व्यक्तियों को पहुंचाएगा कौन। हम वो सरकार के बीच की वो मेन कड़ी थी जो गांव के अंदर अंतिम रूप में ढाणियों में जो व्यक्ति बैठा है उनके सब सरकार की योजनाओं को पहुंचाते थे।
देखिए, तमाम अभ्यर्थी पिछले 28 दिनों से अपनी बहाली की मांग को लेकर शहीद स्मारक पर प्रदर्शन कर रहे हैं और लगातार सरकार से इनकी एक ही मुख्य मांग है कि सरकार द्वारा इनको बहाल किया जाए। मैं सुनील कुमावत, संजय शर्मा के साथ the Nagari media.